नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है आवित स्वागत है आप सबका डिफिन्स डिकूट पर और इस वीडियो में हम बात करने वले हैं कुछ टेक्नोलोजी को लिखे जो कि अभी हाली में डेपलोई किये गए थे इंडिपेंडेंस डे पर यहां पर यह जो टॉपिक है वो छूट गए थे तो यह है डियाएडियो दोरा बनाया गया एंटी ड्रोन सिस्टम इसके बार में हम सभी बात कर चुके हैं पिछली कई सार और वीडियो में इसी का एक जो वेहरेंट है वेहोगें मांट करके केशमी में डेपलॉय किये गये हैं तो यहाँ पर इसी एंटीड्रोन सिस्टम में कुछ नए ऐलिमेंट है उनका अडिशन हुआ है उनको लिके हम स्पेशली बात करने वाले हैं यहाँ पर जो पहले को जैम करने के लिए नए सिस्टम को इंट्रेड्यूस किया गया है तो यह तो बात जाती है soft kill की वहीं पर hard kill के लिए जो एक method है उनका भी addition किया गया है deploy करते हो laser beam को मतलब जो भी target आप track कर रहे हो वो उस target को आपके recommend का according destroy कर देगा physically यहाँ पर इस anti-drone system में एक और element का आपको अडिशन देखने को मिला है वो है D.I.D.O के maritime patrol radar यानिकी MPR का एक variant MPR के बार में पहले भी बात कर चुके हैं ति इसके जो rooftop test है वो conduct के आ चुके हैं सफलता पुर्वक और जो flight trial है वो जल्दी conduct की जाएंगे यहाँ पर इसी का एक जो को variant है वो आपको देखने को मिला है यह एक ICR radar है यानिकी active electronically scanned array radar और यहाँ पर जो scale range होगी वो 80 km तक जाने वाली है यहाँ पर radar को mount किया गया एक rotating pedestal पर जो कि rotate होके 307 degree cover करेगा वैसे तो जो भी आपके ICR radar होते हैं वो आपको इस तरह के requirement नहीं पढ़ती है यहाँ पर कियो का radar है वो भी X-band ICR radar है रेंज यहाँ पर डिया डियार रेंडर में हायर होगी जबकि DSR में 30 km की range है basically इस तरह के element को आप तभी introduce करते हो जहाँ पर आप कोई risk नहीं लेना चाहते हो और जो multiple system है यानि कि redundancy वो आप introduce करना चाहा रहे हो तो वहाँ पर जो multiple system है वो add गये जाते हैं यह आपको सक्षम मंगे drone को एक longer range पर पकड़ने में high resolution के साथ और इतना ही नहीं radar यहाँ पर किसी कदर के individual vehicle या फिर moving object अज पास हैं तो इस सब को यह track कर पाएगा तो 0.01 m2 कार से इसको यह पकड़ने में सक्षम है जबकि track के टाइम पर ही यह scan भी कर रहा होगा यही से radar है वहीं पर target को यह classify कर रहा होगा यहाँ पर इसको jam करना असान नहीं होगा यहाँ इसके पास अगर estimated range के बात करते हो तो helicopter को 40 km पर पकड़ लेगा को यह move कर रहा है वह vehicle को पकड़ सकता है 20 km पे और को human move कर रहा है तो उसको यह 10-12 km पर पकड़ लेगा तो यह estimated range है अगर बात करते हो power consumption की तो कहिन के 400 watt से उपर की रहने वाली है तो इस तरह के system का integration है वह अप्लिकेशन में यहाँ पर अच्छे बात यह हुई है कि इस पूरे counter drone system में सब यह element आपके अपने हैं तो यहाँ पर दो चीज़े आपको नई देखने को मिली है फिला इस वीडियो में इतना है जाए करने हैं जाए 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 झाए झाल